उम शान्ती आज की तारीख है 9 फरवरी 2022 बाप दादा के महवाक्य हैं मीठे बच्चे सब दुखियों को सुखी बनाना यह एक बाप का ही फर्ज है वही सर्व का सद्गती दाता है प्रश्न है बाप अपने बच्चों को चड़ती कला में जाने की कौन सी युक्ती सुनाते हैं उत्तर बाबा कहते मीठे बच्चे मैं जो सुनाता हूँ तुम उसे ही सुनो बाकी जो कुछ सुना है उसे भूल जाओ क्योंकि उससे तुम नीचे उतरते आए हो दूसरा प्रश्न कौन सा गुईय रास तुम बच्चे समझते हो जिसमें सभी वेदों शास्त्रों का सार आ जाता है उत्तर ब्रह्मा सो विश्नु और विश्नु सो ब्रह्मा कैसे बनता कैसे दोनों एक दो की नाभी से निकलते हैं यह गुईय रास तुम बच्चे ही समझते हो यह सभी वेद शास्त्रों का सार है गीत नैन हीन को राह दिखाओ प्रभू उम शान्ती मीठे मीठे अती प्यारे सिकिलदे बच्चे अर्थ तो समझते हैं यू तो बाप को सारे स्रिष्टी के बच्चे प्यारे जरूर है बच्चे जानते हैं कि यह जो भी मनुष्य मात्र हैं वे परम पिता परमात्मा की संतान हैं इश्वर्य फैमिली हैं फैमिली में सबसे जास्ती प्यार बाप से होता है जिसने बच्चों को रचा है बेहत का बाप कहते हैं प्यारे मीठे मीठे सिकिलदे बच्चे पर वर्ष के बाद फिर से आकर मिले हो, कब मिले इस संगम युग पर, जबकि बाप आकर सब बच्चों को शान्ती से शान्ती में ले जाते हैं, शान्ती के लिए कितनी कॉन्फरेंस आदी करते हैं, आपस में मिलते हैं, कि स्रिष्टी में मारा मारी बंद हो जाए, और आपस में शान्ती कैसे हो, नहीं तो आपस में लड़कर विनाश कर देंगे, विनाश से डरते हैं, ये भूल गए हैं कि बाप ही आकर के सुख धाम अर्थात आदीस नातन देवी देवता धरम की फिर से स्थापना करते हैं, जो अब हो रही हैं, तुम सब बैठे हो, बेहत के बाप से बेहत सुख का वर्था लेने, तुम जानते हो, बरोपर परम पिता परमात्मा आकर, फिर आसुरी दुनिया का विनाश कराते हैं, विनाश तो जरूर होना चाहिए न, क्योंकि इस समय सब दुकी हैं, यह बाप का ही कल्प कल्प का फर्ज है, जो भी दुकी हैं, उन सब को सुखी बनाना, बाकी जो खुद ही दुकी पतित हैं, वे फिर औरों को पावन सुखी कैसे बनाएंगे, सो भी सारी दुनिया की बात है, गाते भी हैं, सर्व का सदगती दाता एक है, ही परम पिता परमात्मा, आकर हम पतितों को पावन बनाओ, यह तो सब धरम वाले जानते हैं, कि भारत में गौड गौड़ेस का राज्य था, उस समय हम लोग नहीं थे, प्राचीन भारत की बहुत महिमा है, भगवान ने पहले पहले स्वर्ग रचा, उसका मालिक कौन था? भारत, स्वर्ग में सोने हीरे के महल थे, भारत बहुत साहुकार था, अब कल्यों के अंत में अनेका अनेक धरम है, बाकी एक देवता धरम प्राए लोप है, ठंगाल महान दुखी बन पड़े हैं, अब वे बाप कहते हैं, ये ब्रह्मा दादा तो जुआरी था, ये नहीं कहते हैं, निराकार बाप कहते हैं, इस शरीर द्वारा, कि ये ब्रह्मा भी अपने चन्मों को नहीं जानते हैं, तुम ब्रह्मा कुमार कुमारिया भी अपने चन्मों को नहीं जानते थे, मैं इन में प्रवेश करता हूँ, ये भी ड्रामा में था, कैसे प्रवेश होते हैं, ये सवाल नहीं है, बाप कहते हैं, मेरे को अपना शरीर नहीं है, मैं साधारन पूडे तन में आकर प्रवेश करता हूँ, आता भी हूँ भारत में, ये अपने जन्मों को नहीं जानता, मैं आकर इनको समझाता हूँ, यह सब बना बनाया बेहत का बड़ा ड्रामा है जो सेकेंड पास होता है वे फिर रिपीट होगा यह बेहत ड्रामा का राज बाप ही समझाते हैं बाप कहते हैं बच्चे जो कुछ तुम दान पुन्य आदी करते आए हो यह सब है भक्ती मार्ग इनसे कुछ भी प्राप्ती नहीं है क्योंकि भक्ती में अब कोई भी सार नहीं है इतने यह सब चित्र आदी जो कुछ बनाए हैं इनको गुडियों की पूजा कहा जाता है चित्र बनाया, खिलाया, पिलाया, डुबोया यह सब बेसमझी हुई न? यक्य जब रचते हैं, तो मिट्टी का एक बड़ा शिवलिंग और छोटे-छोटे साली ग्राम बनाते हैं यह किस की पूजा करते हैं? यह भी समझते नहीं है पाप और बच्चों ने सर्विस की है तब उनकी पूजा होती है शिव का लिंग बनाते हैं तुम बच्चों की भी साली ग्राम बनाते हैं तुम बच्चे अब बरोबर भारत को पवित्र बनाने की सर्विस कर रहे हो तुम हो खुदाई किदमतगार तुम्हारी बाप से प्रीत है बाप की श्रीमत पर चलते हो तब श्रीमत भगवत गीथा गाई हुई है भगवान कोई शास्त्र नहीं पढ़ेगा कोई भी धरम स्थापक कब शास्त्र नहीं उठाते वे आते हैं धरम स्थापन करने उनके पास जो नौलेज है वही सुनाएंगे ऐसे नहीं कि क्राइस्ट ने आया कर बाइबल पड़ा नहीं वहें आया धरम स्थापन करने बाप आकर श्रीमत देते हैं श्री अर्थात श्रेश्ट मत उचे ते उची मत है ही भगवान की तुम बच्चे अब श्रीमत पर चलते हो बाप कहते हैं बच्चे मुझे याद करो बस अक्षर ही दो हैं बड़े प्यार से कहते हैं बच्चे तु वे हैं बाप और हम सब हैं इश्वरे फैमली के मेंबर्स यह बात किसकी बुद्धी में नहीं होगी इनकी मुद्धी में भी नहीं थी अब बाप बैट इन द्वारा समझाते हैं कि यह सब जो मनुष्य आत्माई हैं इन सब आत्माओं को मुझे पावन बनाए वापस ले जाना है मैं ड्रामा अनुसार फिर से आया हूं तुमको वापस ले जाने यह बाबा आत्माओं से बात करते हैं इनकी आत्मा भी सुनती है बरोबर बाबा हमको नौलेज दे रहे हैं इनको अपना शरीर तो है नहीं श्री कृष्ण का साधारन रूप नहीं कहेंगे वह तो स्वर्ग का पहला प्रंस था फिर यह सब कह देते श्री कृष्ण भगवान उवाज यह तो हो भी नहीं सकता कितना फर्ग है संगम पर श्री कृष्ण हो न सके आर्टिफिशल कृष्ण तो बहुत बनते हैं बाकी प्रैक्टिकल सत्युग में होगा कृष्ण के नाम से दूसरा थोड़े ही कोई हो सकता है नाम तो बहुत अपने उपर रखवाते हैं बाप कहते हैं बच्चे इस अंतिम जनम में पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया की स्थापना में मदद होगी पवित्रता तो अच्छी ही है बहुत बच्चिया मार खाती हैं अबलाओं पर अत्याचार होते हैं लिखते हैं बाबा क्या करें हमको इस बंधन से छुड़ाओ नाटक में दिखाते हैं द्रौपदी को साडियां दी यह एक कहानी बना दी है बाबा कहते हैं बच्चे अब पवित्र बनने से 21 जनम तुम कभी नगन नहीं होंगे वहाँ है ही रामराज्य मुक्य विकार है अशुद अहंकार दे अभीमान दे से मोह रहता है वहाँ है आतम अभीमानी समझते हैं हम पुराना शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं उसको आतम अभीमानी कहा जाता है बाब कहते हैं तुम सम आतमा हो शिप बाबा को याद करते रहो क्योंकि अब वापस जाना है यहें आतमों की सच्ची सच्ची रुहानी यात्रा सबको सुप्रीम बाब के पास जाना है तीर्थ यात्रा पर जाते हैं तो रास्ते में राम राम कहते जाते हैं बाब कहते हैं तुम बाब को याद करते चलो अब सारी दुनिया तो राजयोग नहीं सीखेगी कल्प पहले वाले ही यहां आएंगे अभी कलम लगाना है जो देवी देवता धरम का मीठा जान था सो प्राई लोप हो गया है बाकी टाल टालियां कड़ी है वैसे ही इस देवी देवता धरम का जो फाउंडेशन है वो सड़ गया है बाकी निशानिया रही है परंतु वै कौन है यह किसको पता नहीं है न अपने धरम का पता है इसलिए हिंदू धरम कह देते है बाप कहते हैं तुम्हारा भारत कितना सिर्टाज था धरम के लिए ही कहा जाता है Religion is might अभी तो देवता धरम है नहीं फिर वै धरम कैसे स्थापन हो बाप है सर्व शक्ती मान वर्सा उनसे मिलता है ताकत भी उनसे मिलेगी बाप है स्रिष्टी का मेज रूप हम उनकी फैमली हो गए बाप सत है चैतन्य है ज्यान का सागर है सब कुछ आत्मा में है आत्मा ही सुनती है पढ़ती है आत्मा में ही अच्चे बुरे संसकार होते है इस समय सबकी आत्मा तमो प्रधान हो गई है सबसे जास्ती तमो प्रधान बुद्धी भारत वासी ही बने है श्रेष्ट ते श्रेष्ट आत्माएं भी भारत की ही थी वही हैवन के मालिक थे यह नाटक बना हुआ है सब को अपना अपना पार्ट मिला हुआ है आत्माएं सब एक जैसी है उनमें कोई फर्क नहीं है ऐसे नहीं हमारी आत्मा छोटी है बाबा बड़ा है नहीं आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती आत्मा 84 जन्मों का पार्ट फिर से रिपीट करती है उनकी कभी end नहीं होती एक आत्मा कितनी सर्विस करती होगी वे अविनाशी पार्ट कभी मिटने वाला नहीं है क्या ये बातें विद्वान, पंडित, शास्त्रों की अथोरिटी जानते है इतनी छोटी आत्मा में कितना भारी पार्ट है परम पिता परमात्मा भी ड्रामा के वश में है पार्ट बजाने के लिए बंधा हुआ है एक्यूरेट टाइम पर ही आएगा उनको भी अपना पार्ट टाइम पर पजाना है सब को सुखी बनाना है ख्याल करो आत्मा क्या है बाबा की आत्मा भी इतनी छोटी बिंदी मिसल है इतनी छोटी चीज की पूजा तो कोई कर न सके भक्ती के लिए फिर बड़ा बनाते हैं जिसकी पूजा हो सके जिसको शिव अत्वा रुद्र भी कहते हैं है बिंदी मिसल तिलक देते हैं न यहां ये बड़ी समझने की बाते हैं और तो कोई समझा न सके ये बाप बैट समझाते हैं बहुत महीन बाते हैं बाप समझाते हैं बच्चे आत्मा देखो कितनी छोटी है आत्मा के ओर्गंस देखो कितने बड़े हैं इस समय सबकी आत्मा और शरीर दोनों ही पतित हैं, अब फिर पावन बनना है, तुम अव्य भिचारी बनो, एक से ही सुनो, एक को ही याद करो ओहो, बाबा, आप तो बड़ी कमाल करते हो, कैसा ग्यान सुनाते हो, और किसकी ताकत नहीं, जो ये नौलेज दे सके तुम्हारी चड़ती कला अब ही होती है, जबकि बाप आकर पढ़ाते हैं, इस समय सभी मनुश्य मात्र पतित हैं, इसलिए बाप कहते हैं, मैं सबका उधार करने के लिए आता हूँ, रात से दिन में जाने का रास्ता बताता हूँ, गाते भी हैं, नैन हीन को राह दिखाओ प्रभू, गोया सभी कहते हैं, हम नैन हीन हैं, हमको राह बताओ, कहा की राह, अपने घर की, यहां तो बहुत दुख है, बाबा, हम अंधों की लाठी तो आप ही हो, बाबा अक्षर से वर्सा याद आता है, प्रभू या ईश्वर कहने से वर्से का नशा नहीं होता, त्वमेव माताश्य पिता त्वमेव, यह उनकी महिमा है, मनुश्य कह देते हैं, यह वेद तो अनादी है, परन तुपूछो कब से पढ़ते आए हो, क्या सत्युग से लेकर, वहां शास्त्र तो होते ही नहीं, यह है भक्ती मार्ग के, कुछ भी जानते नहीं, बाप कहते हैं, अभी मैं आकर, तुमको सबका सार समझाता हूँ, ब्रह्मा द्वारा, ब्रह्मा बच्चा मेरा है, यह विश्नु की नाभी से निकला है, ब्रह्मा तो शिव का बच्चा हुआ, विश्नु का बच्चा तो नहीं है, हाँ, ब्रह्मा ही फिर विश्नु बनते हैं, फिर विश्नु चुरासी जनम बाद ब्रह्मा बनते हैं, यह बहुत गुईय राज है, जो तुम बच्चे ही समझते हो, अभी ब्रह्मा मुक द्वारा, तुम ब्रह्मन बच्चों का जनम हुआ है, तो कितना नशा और खुशी तुम बच्चों को होनी चाहिए, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते, धारना के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, संपून पावन बनने के लिए अव्य भिचारी बनना है, एक बाप से ही सुनना है, एक को ही याद करना है दूसरा पॉइंट, खुदाई खिद्मदगार बन भारत को पावन बनाने की सेवा करनी है, एक बाप से प्रीत बुद्धी रहना है वर्दान, स्वस्थिती द्वारा हर परस्थिती को पार करने वाले मास्टर त्रिकाल दर्शी भव जो बच्चे त्रिकाल दर्शी स्थिती में स्थित रहते हैं, वे अपनी स्वस्थिती द्वारा हर परस्थिती को ऐसे पार कर लेते हैं, जैसे की कुछ था ही नहीं Knowledgeful त्रिकाल दर्शी आत्माएं समय प्रमान हर शक्ती को, हर पॉइंट को, हर गुण को ओडर से चलाते हैं, ऐसे नहीं कि समय आने पर ओडर करें सहन शक्ती को और कार्य पूरा हो जाए, फिर सहन शक्ती आए जिस समय जो शक्ती, जिस विधी से चाहिए, उस समय अपना कार्य करें, तब कहेंगे, खजाने के मालिक, मास्टर त्रिकाल दर्शी स्लोगन, जो सदा खुश रहते हैं, और सब को खुशी बाढ़ते हैं, वही सच्चे सेवा धारी हैं अच्छा, ओम शान्ती